Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी grammar दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा एसे होने वाला है Dussehra के ऊपर, और इसमें जितने भी हम सेंटेंस देखेंगे प्रेजेंट में भी होंगे, पास्ट में भी होंगे, और एक्टिव पैसिव वॉइस भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। Dussehra is a festival celebrated in the Hindu regions. ठीक है, Dussehra is means है, अ मीन्स एक, फेस्टिवल मीन्स त्यौहार है। Dussehra एक त्यौहार है। सेलिब्रेटेड, सेलिब्रेटेड का मतलब होता है उत्सव मनाना, जो मनाया जाता है या जिसका उत्सव मनाया जाता है, दोनों ही तरीके से आप इसको बोल सकते हो। ठीक है, in the Hindu religion, in means में, द हिंदू रिलीजन यानी कि हिंदू धर्म में, ये हमारा, अ, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का पैसिव वॉइस है। ठीक है, तो Dussehra एक, अ, त्यौहार है जिसे हिंदू धर्म में मनाया जाता है। It is one of the most important festivals in India. It is यह है one of the most important यानी कि सबसे महत्वपूर्ण में से एक। One of the most, most means सबसे, इम्पोर्टेंट मीन्स महत्वपूर्ण, ये भारत में सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। इन एडिशन, इसके अलावा या इसमें जोड़ते हुए, दोनों ही आप बोल सकते हो इन एडिशन को, इसमें जोड़ते हुए या इसके अलावा। It is also one of the longest one. It is also यह भी है, ठीक है, वन ऑफ द लॉन्गेस्ट, ये सबसे लंबे वंस यानी कि ये सबसे लंबे में से भी एक है। अब देखिए यहाँ पे वंस का मतलब हम कई बार आपको मैं बताती हूँ कि वन का मतलब एक भी होता है, लोग भी होता है, और यहाँ पे हम ये भी बोल सकते हैं कि ल-, सबसे लंबे त्योहारों में से एक है। ठीक है, people celebrated Dussehra with great enthusiasm and love throughout the country. People means लोग, सेलिब्रेट मनाते हैं, सॉरी मनाते थे या मनाया, उन्होंने मनाया, ठीक है, Dussehra को विद ग्रेट एंथुजियाज्म, बड़े उत्साह और प्यार के साथ मनाया। लोगों ने Dussehra को बड़े उत्साह और प्यार के साथ मनाया। थ्रू आउट का मतलब होता है भर या फिर पूरे, कंट्री मीन्स देश में, पूरे देश में या दुनिया भर में, अ, Dussehra को बहुत उत्साह और प्यार के साथ मनाया। ठीक है, it is time of for rejoicing for everyone. It is time यह समय है, फॉर मीन्स के लिए, रिजॉइसिंग मतलब क्या होता है, खुशी या आनंद के लिए, फॉर एवरीवन हर किसी के लिए, एवरीवन मीन्स हर किसी के लिए, यह हर किसी के लिए खुशी और आनंद का समय है। सिंपली इस तरीके से सेंटेंस को हम रीड करेंगे और ये हमारा प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस जो होते हैं हमारे वो है। The students get 10 day long holidays for their schools and colleges to Thoroughly enjoy this festival. The students जो विद्यार्थी होते हैं, गेट, गेट मीन्स क्या होता है, पाना या मिलना। टेन डे लॉन्ग हॉलीडेज, दस दिनों की लंबी छुट्टियाँ। जो विद्यार्थी होते हैं उनको दस दिनों की लंबी छुट्टियाँ मिलती हैं या वो पाते हैं, दोनों ही आप बोल सकते हो। फ्रॉम देयर स्कूल्स, उनके विद्यालयों से, फ्रॉम मीन्स से, एंड कॉलेजेस, और उनके कॉलेजेस से। To thoroughly enjoy, thoroughly means क्या होता है, थोरोली मीन्स होता है पूर्णतया या फिर पूरी तरह से। एंजॉय आनंद लेने के लिए, दिस फेस्टिवल, इस त्यौहार का पूरी तरह से आनंद लेने के लिए जो विद्यार्थी होते हैं वो दस दिनों की लंबी छुट्टियां पाते हैं या उनको मिलती है। इस तरीके से आप इसे सिंपली बोल सकते हैं। इन दिस Dussehra ऐसे, ऐसे इस Dussehra ऐसे के अंदर यानी कि निबंध के अंदर, we will see how and why people celebrate Dussehra. We will see, हम देखेंगे, हाउ मीन्स कैसे, एंड वाई मीन्स क्यों, कि कैसे और क्यों लोग Dussehra को मनाते हैं। सेलिब्रेट मतलब Dussehra को मनाना या उसका उत्सव मनाना, दोनों ही वर्ड्स आप यूज कर सकते हो। Dussehra falls two और three weeks prior, prior of to Diwali. Dussehra falls मतलब क्या होता है, फॉल मीन्स होता है गिरना या फिर पड़ना। तो Dussehra पड़ता है टू और थ्री वीक्स प्रियर। प्रियर मतलब क्या होता है, प्रियर का मतलब होता है पूर्व या फिर पहले। Dussehra दिवाली से दो या तीन हफ्ते पहले पड़ता है, ठीक है। वीक्स मतलब सप्ताह पहले या फिर हफ्ते पहले, आप इसको सिंपली बोल सकते हो। दस, दस मीन्स क्या होता है, इस प्रकार। देखिए ये जो छोटे छोटे से वर्ड्स होते हैं ना, मैं आपको बहुत बार ये चीज़ बता चुकी हूँ और हर वीडियो में रिपीट इसलिए भी करती हूँ क्योंकि काफ़ी सारे लोग न्यू जुड़ रहे होते हैं जिनको ये चीज़ें नहीं पता होती है। दस मीन्स होता है इस प्रकार, बट हम कई बार इन छोटे छोटे वर्ड्स का मीनिंग जानते ही नहीं है और हम समझने की कोशिश भी नहीं करते हैं। It falls usually around September to October. It falls ये पड़ता है, यूजुअली आमतौर पर, अराउंड लगभग, सितंबर टू अक्टूबर, यह लगभग सितंबर से अक्टूबर के आमतौर पर पड़ता है, ठीक है। या फिर आप ऐसे ही बोल सकते हैं कि यह आमतौर पर सितंबर से अक्टूबर के आसपास पड़ता है। अराउंड का मतलब लगभग भी होता है, अराउंड का मतलब आसपास भी होता है, ठीक है। हम क्या करते हैं, मैं आपको ये चीज़ हमेशा बोलती हूँ, जो भी हमारे सेंटेंस के अकॉर्डिंग जो वर्ड सही जा रहा है, जो हमें लगता है कि ये सूट कर रहा है, हम उसको लेते हैं, उसी को बोलते हैं, ठीक है। Everyone waits for the festival eagerly. Everyone हर कोई या हर एक व्यक्ति, वेट्स इंतजार करता है, फॉर दिस फेस्टिवल इस त्योहार का, ईगरली मीन्स बेसब्री से या बेचैन होकर, दोनों ही आप बोल सकते हो कि हर कोई इसका बेसब्री से इंतजार करता है। It brings great reasons to rejoice by all. It brings यह लाता है, ब्रिंग मीन्स क्या होता है, ब्रिंग मीन्स होता है लाना। इट ब्रिंग्स यह लाता है, ग्रेट रीजन ये बड़ा रीजन यानी कि बड़ा बड़ा कारण लाता है to rejoice by all. To rejoice आनंद लेने का, बाय ऑल सभी के द्वारा आनंद लेने का ये बड़ा कारण लाता है। सिंपली इस तरीके से सेंटेंस को हम रीड करेंगे। The ladies prep for their pujas while the man buy crackers and more to celebrate it heartily. The ladies जो औरतें होती हैं, प्रेप मीन्स क्या होता है, प्रिपरेशन जो होता है ना, उसी की ये शॉर्ट फॉर्म कर देते हैं हम लोग। प्रेप मीन्स तैयारी करना, फॉर देयर पूजाज, जो लेडीज़ होती हैं, जो औरतें होती हैं, वो पूजा की तैयारी करती हैं, जबकि वाइल मीन्स जबकि जो मैन होते हैं, मैन मीन्स जो घर के आदमी होते हैं, वो क्या करते हैं, वो क्रैकर्स मतलब वो खरीदते हैं, बाय मीन्स खरीदना, क्रैकर्स मीन्स पटाखे वगैरह खरीदते हैं, एंड मोर और भी ऐसी अन्य चीज़ें जो भी हमें त्योहारों के टाइम पर ज़रूरत पड़ती है वो उनको खरीदते हैं। मोर मीन्स यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हो गई, चाहो तो आप यहाँ पे बोल सकते हैं कि स्वीट्स खरीदते हैं, वो घर को डेकोरेशन के आइटम्स खरीदते हैं, वो आप लिख सकते हो। बट अगर आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं लिखनी तो आपको क्या करना है कि वो crackers and more to celebrate it heartily. Celebrate मतलब इसका उत्सव मनाने के लिए, इट हार्टली मीन्स दिल से इसका उत्सव मनाने के लिए औरतें जो हैं वो घर में पूजा की तैयारी करते हैं और आदमी बाहर से मतलब वो खरीदते हैं पटाखे वगैरह और भी चीज़ें टू सेलिब्रेट इट हार्टली, इसको दिल से मनाने के लिए लोग आदमी बाहर से चीज़ें खरीदते हैं। सिंपल इस तरीके से इसको आप रीड कर सकते हैं। आई होप ये टॉपिक जो है आपको पसंद आया होगा। Dussehra के ऊपर छोटा एसे है, इजीली आप लिख सकते हो। इसका पार्ट टू भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगी बहुत ही जल्दी। और ये वीडियो कैसा लगा है, टॉपिक कैसा लगा है, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। फर्स्ट है एंथुजिज्म। एंथुजिज्म का मतलब होता है उत्साह, ठीक है। नेक्स्ट है थोरोली। थोरोली मीन्स होता है पूर्णतः या पूरी तरीके से, कि हम बिल्कुल पूरी तरीके से इस खेल में लगे हुए हैं या ये चीज़ पूरी तरीके से कर रहे हैं। हार्टली मीन्स होता है दिल से। इन तीनों वर्ड से आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। आज के थ्री वर्ड हैं डिक्टेशन के। फर्स्ट है रिलीजन, सेकंड है थ्रू आउट। थोरोली नहीं है जो आप इसमें से देख के लिखेंगे, थ्रू आउट, ठीक है, थ्रू आउट अलग है, उसकी स्पेलिंग अलग है। एंड थर्ड है प्रीडर, प्रीडर। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.